जय हिंद दोस्तों, आप सभी स्टूडेंट्स के इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। जितने सारे विद्यार्थी जो है 2024 में, जी हाँ दोस्तों, जितने सारे विद्यार्थी 2024 में 10th पास किए हैं, जितने सारे विद्यार्थी 2024 में 10th पास किए हैं, आप लोगों के लिए एक नया मौका लेकर के आए हैं। तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक देखिए, क्या है वो मौका, सब कुछ बताएंगे, टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है। जिसका नाम है CCL की लाल - लाडली योजना, ठीक है। और ये बैच आप लोग देख सकते हैं 24 से लेकर के 26 तक ये बैच आप लोग देख सकते हैं, है ना। और यहाँ पर क्या कराया जाएगा आखिर CCL की लाल - लाडली योजना के अंतर्गत आप लोगों का क्या कराया जाएगा, तो दोस्तों इसमें आप लोग Engineering की तैयारी फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसमें आप लोग का एक एग्जाम लिया जाएगा, उस एग्जाम में आपको पास करना होगा और आप लोग यहाँ पर जो है फ्री ऑफ कॉस्ट जो है आप लोग Engineering की तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों इस फॉर्म को भरने का लास्ट डेट जो है वो 28 तारीख तक है, यानी कि क-, जो है आज ही इसका लास्ट डेट है। तो आप लोग जो है इसको आप लोग जल्दी से अप्लाई कर लीजिए, ठीक है। और यहाँ पर हम आगे आपका पूरा प्रोसेस बताएंगे, टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है। आप लोग इस चीज़ को यहाँ पर ध्यान से देखिए, है ना। यहाँ पर अबाउट, अ, द प्रोजेक्ट इसके बारे में यहाँ पर लिखा गया है, हम आगे आपको समझाते हैं। देखिए तो दोस्तों इसमें क्या क्या आप लोगों को फैसिलिटी मिलेगा, इसको सबसे पहले हम लोग समझते हैं। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, देखिए क्या लिखा है, Engineering coaching आप लोगों को दिया जाएगा। अगर आप लोग इस एग्जाम में पास हो जाते हैं तो आप लोगों को दोस्तों Engineering का कोचिंग दिया जाएगा, जिसमें आप लोग इसके फैसिलिटी को आप लोग देख लीजिए। यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, the selected student are provide coaching at Ranchi study centre by CCL officer who themselves are IIT alumni, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों को दोस्तों क्या दिया जाएगा, आप लोगों का दोस्तों Engineering के लिए कोचिंग दिया जाएगा, जिसमें आप लोग दोस्तों आईआईटी की तैयारी कर सकते हैं, है ना। इसमें देखिए आप लोगों को, अगर आप लोगों का सिलेक्शन हो जाता है तो रांची में, जी हाँ दोस्तों यहाँ पर देखिए रांची स्टडी सेंटर, ठीक है, रांची में दोस्तों CCL का सेंटर है, उसमें आप लोगों को पढ़ाया जाएगा। और दोस्तों कितने विद्यार्थी का सिलेक्शन होता है सब कुछ आगे पता चलेगा, टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है। यहाँ पर आगे देखिए, आगे यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, जिसमें आप लोग देखिए the student are provide schooling जो है फैसिलिटी इसमें भी आप लोगों को मिलेगा। एट यहाँ पर देखिए स्कूल का नाम भी यहाँ पर लिखा गया है, इसमें आप लोगों का स्कूलिंग जो फैसिलिटी वो भी आपको मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं क्या लिखा है, देव स्कूल, अ, गांधीनगर, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं देव स्कूल गांधीनगर, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या लिखा है, the school is an English medium CBSE, CBSE school in which the student are provide education for class eleventh and twelfth standard, ठीक है। यानी कि यहाँ पर आप लोग थोड़ा सा ध्यान से अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों Engineering coaching तो दिया ही जाएगा, साथ ही साथ आप लोगों का यहाँ पर स्कूलिंग के लिए भी देखिए यहाँ पर दिया गया कौन से स्कूल में आप लोगों को जो यहाँ पर होगा, तो यहाँ पर देखिए देव स्कूल क्या है, देव स्कूल गांधीनगर में आप लोगों को यहाँ पर स्कूलिंग दिया जाएगा, यानी कि आप लोगों को पढ़ाया जाएगा स्कूल में भी, ठीक है, जो कि CBSE बेस होगा, यानी कि इंग्लिश मीडियम में आप लोगों का इस स्कूल में पढ़ाई होगा, जो कि क्या है CBSE बेस होगा, यानी यहाँ पर आप लोगों का जो प्रोवाइड कराया जाएगा इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ स्टैंडर्ड आप लोगों को पढ़ाया जाएगा, ठीक है। जितना क्लियर हो गया।
उसके बाद देखिए यहाँ पर हॉस्टल फैसिलिटी में क्या मिलेगा, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर जो है जो बॉयज़ होंगे, जिस जितने सारे बॉयज़ को सिलेक्ट किया जाएगा उसके लिए अलग जो है चीज़ें रहेंगी, अलग कोचिंग रहेंगी एंड गर्ल्स के लिए अलग रहेगा, ठीक है। जस्ट यहीं पर वही चीज़ें लिखा गया है, यानी यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगे तो देखिए द सिलेक्टेड क्या है, the selected student are provide hostel facility which is यहाँ पर देखिए separate for boys and and girls, ठीक है, सभी का सेपरेट सेपरेट होगा, इसके लिए टेंशन नहीं लेना है। उसके बाद क्या है, the boys are provide stay at CCL की लाल हॉस्टल, है ना। यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर योजना का नाम ही है CCL की लाल लाडली, है ना। जो CCL की लाल है उसका मतलब है बॉयज़, और CCL की लाल लाडली, लाडली जो है उसका मतलब है गर्ल्स, ठीक है। देखिए यहाँ पर साफ साफ बोला जा रहा है ना कि देखिए CCL के लाल, ठीक है, यानी कि बॉयज़ के लिए अलग कोचिंग दिया जाएगा, है ना। एंड यहाँ पर देखिए यहाँ पर कहाँ पर दिया जाएगा वो भी लिखा है, at CCL colony Gandhinagar and the girls are provide stay at CCL colony Jawahar Nagar, है ना। उसके बाद देखिए क्या है, the student are also provide, यहाँ पर देखिए साथ साथ आप लोगों का जो है खाना भी आप लोगों का सब कुछ मिलेगा, ठीक है, यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों क्या है, ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज। दोस्तों आप लोग यहाँ पर ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज में भी भाग ले सकते हो, ठीक है, यानी कि आप लोग अपना कंपटीशन जाँच सकते हैं कि आप किस लेवल पर हैं, ठीक है। तो अच्छा इस जो है ये चीज़ें हैं, तो आप लोग जल्दी से अप्लाई कर दीजिए। जितने सारे विद्यार्थी 24 में पास आउट किए हैं, ठीक है, और इसके लिए कंडीशन भी है वो भी आपको दिखाएंगे। जितने सारे 24 में 10th पास किए हैं आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए कुछ कंडीशन है उसको भी जो है आपको मान करके चलना होगा, ठीक है। साथ साथ दोस्तों जो आपके पेरेंट्स होंगे उसके साथ जो है टीचर का मीटिंग भी होता है, ठीक है, ताकि वहाँ पर पता चलता है कि आप लोग का मतलब जो जिसका भी सिलेक्शन होगा उसके पेरेंट्स से बातचीत किया जाएगा कि किस प्रकार से पढ़ाई हो रही है नहीं हो रहा है, ये सब चीज़ों के बारे में, ठीक है। तो ये इतना हो गया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए कुछ एलिजिबल क्राइटेरिया भी है, उसे भी समझना जरूरी है। देखिए आप लोग इसका ऑनलाइन में आवेदन करना है। पहला चीज़ एलिजिबल इसके लिए क्या है, तो एलिजिबल के लिए यहाँ पर साफ साफ लिखा है आपका टेंथ में, टेंथ 2024 में जो आपने एग्जाम दिया है इसमें जो है 50% होना अनिवार्य है। इस, इसके बिना जो आप लोग अप्लाई नहीं कर सकते। यहाँ पर 50% यानी कि 50% मार्क्स आपका होगा तो ही आप लोग जो है इसके लिए एलिजिबल होंगे। पहला क्राइटेरिया है, ठीक है। दूसरा क्राइटेरिया क्या है, तो दोस्तों दूसरा क्राइटेरिया है कि यहाँ पर क्या है, 25 किलोमीटर के अंदर में CCL का कोई ऑफिस जो होना चाहिए, माइन होना चाहिए या फिर अदर्स जो है कुछ होना चाहिए CCL का, ठीक है। इस चीज़ को दोस्तों आप लोग को दोनों चीज़ें मान जो है वहाँ पर देखना होगा, दोनों चीज़ को मानते हुए काम यहाँ पर होगा, ठीक है। मान के चलिए आपका टेंथ में इतना प्रतिशत है, लेकिन जो है 25 किलोमीटर के अंदर CCL का कोई माइन या फिर ऑफिस नहीं है, तो आप लोग इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे, ठीक है। तो दोनों जो है यहाँ पर होना चाहिए। एंड यहाँ पर तीसरा कंडीशन क्या है, तीसरा कंडीशन है इनकम लिमिट। यहाँ पर 8 लाख से कम आपका इनकम होना चाहिए, ठीक है।
आपके परिवार का जो इनकम है ना, वो जो है आठ लाख से कम होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर नंबर ऑफ सीट्स की बात करें तो देखिए पिछले वर्ष की तरह इस बार भी देखिए आप लोगों का दोस्तों यहाँ पर CCL के लाल यानी कि बॉयज़ के लिए ट्वेंटी सीट यानी गर्ल्स के लिए यहाँ पर ट्वेंटी सीट रखा गया है, यानी कि टोटल आप लोग का चालीस सीट जो है यानी कि चालीस स्टूडेंट को चुना जाएगा, जिसमें आप लोग का एससी के लिए दो स्टूडेंट बॉयज़ के लिए, गर्ल्स के लिए भी दो एंड एसटी के लिए पाँच बॉयज़ के लिए पाँच गर्ल्स के लिए, ओबीसी के लिए तीन बॉयज़ तीन गर्ल्स, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से चुना जा रहा है, है ना। ये अनरिजर्व के लिए दस एंड बॉयज़ के लिए दस एंड गर्ल्स के लिए दस, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से चालीस स्टूडेंट हो रहा है। यहाँ पर अगर आप लोग देखना चाहे तो देख सकते हैं एसटी के लिए इतना परसेंट है ना, एससी के लिए इतना, ओबीसी के लिए इतना एंड जो अनरिजर्व कैटेगरी है उसमें पचास परसेंट, ठीक है। और दोस्तों इसमें आप लोगों का क्या होगा, देखिए ऑफलाइन एंट्रेंस एग्जाम लिया जाएगा, जिसमें आप लोगों का ओ एम आर सीट पर एग्जाम देना होगा, जिसमें कौन कौन सा विषय रहेंगे सब कुछ बताएंगे, टेंशन नहीं लीजिए, है ना। तो दोस्तों जो आप लोग का ओ एम आर सीट पर एग्जाम होगा, इसमें इसके बाद आप लोग का एक मेरिट लिस्ट निकलेगा, है ना, उसके आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। लेकिन यहाँ पर जो लिखा है टेंथ में आपका चाहे कितना भी प्रतिशत हो, नब्बे प्रतिशत हो या फिर पचानवे प्रतिशत हो, ये मैटर नहीं करता। यहाँ पर जो एग्जाम आप लोग ओ एम आर सीट पर दोगे उसी के आधार पर मेरिट लिस्ट बनेगा। उसके बाद आप लोग का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा। उसके बाद आप लोग का फाइनली जो है, जैसे आप लोग का वो सक्सेसफुल हो जाएगा तो आपको इस बैच में बुला लिया जाएगा एडमिशन के लिए, ठीक है। तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छा मौका है। एंड इसमें क्या-क्या पूछा जाएगा इसके Syllabus के बारे में थोड़ा सा समझिए, है ना। यहाँ पर जनरल एप्टीट्यूड एंड रीजनिंग पूछा जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए फिजिक्स रहेगा, केमिस्ट्री रहेगा एंड मैथमेटिक्स रहेगा। तो कुछ इस प्रकार से विषय हैं जिनमें आप लोग चैप्टर्स देख सकते हैं। बाकी दोस्तों डिटेल वीडियो आएगा जिसमें आपको दोस्तों फिजिक्स की तैयारी किस प्रकार से करनी है, है ना, केमिस्ट्री की तैयारी किस प्रकार से करनी है, ठीक है, मैथ की तैयारी किस प्रकार से करनी है, रीजनिंग की तैयारी कैसे करनी है, ये सब के ऊपर में हमारा आने वाले वीडियो पे आपको पता चलेगा। बाकी दोस्तों आप लोग का क्लासेस भी ज़बरदस्त तरीके से लिया जाएगा। दोस्तों जिन्होंने जो है यहाँ पर जो आप लोग का Engineering की जो तैयारी कराया जाएगा आईआईटी में, है ना, तो टॉप लेवल टीचर से आप लोग तैयारी कर पाएंगे, जिसमें स्मार्ट बोर्ड पर भी तैयारी होगा और इसमें आप लोग का एक जो है व्हाइट बोर्ड भी रहेगा, ठीक है। तो समझने के लिए आप लोग समझ सकते हैं। एंड स्कूल जाने के लिए आप लोग का बांस का भी यहाँ पर व्यवस्था रहेगा। बाकी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं फैसिलिटी किस प्रकार से है, है ना। पढ़ाई भी आप लोगों के लिए वहाँ पर रहना खाना सब कुछ फ्री रहेगा, ड्रेस भी दिया जाएगा, है ना। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कितने विद्यार्थी मतलब सक्सेस पाए हैं इस योजना के तहत, ठीक है। तो आप लोग भी आवेदन कीजिए और दोस्तों इसमें आप लोग जो है क्या करिए, भाग लेकर के अच्छे तरीके से पढ़ाई करिए। बाकी दोस्तों आप लोगों के लिए एक कॉन्टैक्ट नंबर दे रहे हैं, है ना। यहाँ से ये जो आप लोग नंबर देख पा रहे हैं इस नंबर पे कॉल करके ज़्यादा जानकारी आप लोग ले सकते हैं। बाकी दोस्तों 28 तारीख को जो है इसका लास्ट डेट है, है ना, 28 तारीख इसका लास्ट डेट है, यानी कि आज ही इसका क्या है अंतिम तिथि है फॉर्म भरने का। तो दोस्तों आप लोग जल्दी से अप्लाई कीजिए। बाकी दोस्तों आप लोग के लिए हम क्या कर रहे हैं, मान के चलिए फॉर्म भरने में, है ना, फॉर्म भरने में कोई दिक्कतें आ रही हैं, है ना, तो इसके लिए दोस्तों आप लोगों के लिए हम telegram channel बना दिए हैं, उसमें ज्वाइन हो जाना है ताकि आप मुझसे कनेक्ट होकर के कोई भी आपका जो बात है वो मुझे पता चल सके, ठीक है। दोस्तों अप्लाई आपको किस प्रकार से करना है मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले आपको गूगल में दोस्तों क्या लिखना है, ये जो आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर नीचे ये जो जितना भी लिखा हुआ है ये कंप्लीट टैप करना है, तो डायरेक्टली आप यहाँ पर पहुँच जाओगे। अगर आप लोग कुछ भी नहीं करना चाहते तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका ऑफिशियल साइट का लिंक दे दूंगा, वहाँ से भी आप लोग कर सकते हैं। बाकी टेलीग्राम पे जुड़िएगा तो आप लोग का हर एक चीज़ हम देख लेंगे, है ना। जो भी आपका अगर फॉर्म नहीं भी भर पा रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप टेलीग्राम पे जुड़े रहो, वहाँ पर मैं आपका मेरा जो नंबर है वो दे दूंगा, आप वहाँ पर डायरेक्टली मुझसे जो है बोल करके मैं भी आप लोग का अगर मुझे समय मिलेगा तो आपका फॉर्म भी मैं भर दूंगा, ठीक है। तो आप देखिए किस प्रकार से अप्लाई करना है, हम थोड़ा सा बता रहे हैं, ज़्यादा नहीं बताएंगे, है ना। वहाँ पर एक डिटेल वीडियो बना देंगे, हो सकता है तो, है ना, क्योंकि इसमें इतना डिटेल बनाए तो ये वीडियो का लेंथ जो है थोड़ा सा बड़ा हो गया, ठीक है। बाकी हम इस पर जल्द एक डिटेल वीडियो बना देंगे किस प्रकार से अप्लाई करना है। बाकी अप्लाई करने में कोई भी दिक्कत आ रहा है तो न्यू telegram channel हमने जल्दी क्रिएट कर दिए हैं, आप लोग वहाँ पर ज्वाइन होइए, वहाँ पर मेरा नंबर दे दूँगा, आप वहाँ पर क्या कर सकते हैं मुझसे कंटेक्ट करके जो है फॉर्म जो है मुझ मुझसे भरवा सकते हैं, ठीक है। बाकी देखिए मैं आपको तुरंत बता रहा हूँ, सबसे पहले इसमें आपको रजिस्टर रजिस्ट्रेशन करना होगा, यहाँ पर जैसे कि देख पा रहे हैं। उसके बाद आप लोग का फॉर्म को अप्लाई करना होगा, ठीक है। बाकी आप लोग समझदार हैं, समझ गए होंगे, है ना, किस प्रकार से क्या करना है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं, है ना। उसके बाद लॉगिन करने के बाद आपको फॉर्म को भरना होगा, है ना। बाकी हम जल्द इस पर लेटेस्ट वीडियो ला रहे हैं कि किस प्रकार से अप्लाई करना है, क्योंकि इसमें हम इतने सारी चीज़ें समझाए हैं, इसके कारण से इस वीडियो को ज़्यादा बड़ा नहीं करना चाहते हैं, है ना। बाकी आप telegram channel पर जुड़े रहो, आज ही लास्ट डेट है, आप लोग जल्दी से अप्लाई कर देना, क्योंकि आप लोगों का हम दिखाई दिए कि लास्ट डेट कितना है, तो 28 तारीख, जो कि आज 28 तारीख है, तो आप लोग अप्लाई कर दीजिए, लास्ट डेट है, है ना। तो मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।